नमस्कार। इससे पहले जो मैंने एक वीडियो बनाई थी उसमें आपको बताया था कि मेडिकल इंश्योरेंस या मेडिक्लेम लेना हमारे लिए क्यों ज़रूरी है और इसके जो भी बेसिक जानकारियाँ थी वो आपको उस वीडियो में मैंने दी थी। आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि मेडिकल इंश्योरेंस या मेडिक्लेम आपको लेना है तो आपको क्या करना चाहिए, किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और क्या अपनी तरफ से चेक लिस्ट बनानी चाहिए और क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लेकिन यह जानकारी देने से पहले एक छोटा सा डाउट है जो मैं क्लियर करना चाहता हूँ। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस और मेडिक्लेम पॉलिसी एक ही चीज़ होती है, लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर होता है। मेडिक्लेम कहिए कि हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी का एक हिस्सा भर है। मेडिक्लेम आपको हॉस्पिटलाइजेशन के खर्च देता है, किसी भी इलनेस की स्थिति में या किसी भी दुर्घटना की स्थिति में यदि कोई आदमी बीमार पड़ के या हॉस्पिटल पहुंच जाए तो हॉस्पिटल में आने वाले खर्च का जो भी कवर अप है वो आपको मेडिक्लेम से मिलता है। लेकिन हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी थोड़ी बड़ी होती है। यहाँ आपको हॉस्पिटल में भर्ती होने से पहले जो भी आपका प्री हॉस्पिटलाइजेशन का खर्च है या हॉस्पिटल से छुट्टी मिलने के बाद जो पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन का खर्च है, एम्बुलेंस चार्जेज हैं या फिर लॉस ऑफ इनकम के जो भरपाई है, वो सारी चीज़ें कवर की जाती हैं। और इस तरह से ये जो है एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान होता है हेल्थ इंश्योरेंस का। मेडिक्लेम लेने के लिए ये ज़रूरी है कि आपको अस्पताल में कम से कम 24 घंटे भर्ती होना पड़ेगा, लेकिन हेल्थ इंश्योरेंस के साथ यह शर्त नहीं है। दूसरी बात यह है कि मेडिक्लेम एक तय अमाउंट का ही होता है और इसकी जो लिमिट है वो 5 लाख रुपए से अधिक नहीं हो सकती, जबकि हेल्थ इंश्योरेंस कई सारी क्रिटिकल बीमारियों को भी कवर करता है, प्री एग्जिस्टिंग डिजीज अगर है तो उनको भी कवर करता है और इसकी जो लिमिट है वो 6 करोड़ रुपए सालाना तक हो सकती है। यानी कि यदि आप अपने हेल्थ के बारे में एक निश्चिंतता चाहते हैं तो अपने लिए कोई अच्छा सा प्लान चयन कर सकते हैं और जो भी मैक्सिमम कवरेज है वो आपको यहाँ मिलता है। दूसरी बात कि हेल्थ इंश्योरेंस प्लान्स होते कितने तरह के हैं। देखिए, हेल्थ इंश्योरेंस प्लान आपकी ज़रूरत के हिसाब से कंपनियां कई तरह की ले आई हैं, आप अपने हिसाब से उसका चयन कर सकते हैं। जैसे इंडिविजुअल प्लान है या फैमिली फ्लोटर प्लान है, या कि कहिए कि जो बुजुर्ग लोग हैं उनके लिए सीनियर सिटीजन प्लान है। क्रिटिकल इलनेस को अगर आप कवर में लाना चाहते हैं तो क्रिटिकल इलनेस प्लान होता है। तो ये जो है वो साधारण चीज़ें हैं जो आप नाम से ही समझ सकते हैं कि इस प्लान के तहत क्या-क्या कवर आपको मिलता होगा। तो अब हम बात करें कि सही सम इंश्योर्ड क्या होना चाहिए।
देखिए, जो आप बीमा करवाते हैं या सेहत का बीमा आप करवा रहे हैं, तो ये जो है आपके एक भविष्य की योजना है। आप अपने भविष्य के लिए कर रहे हैं, आज के लिए नहीं कर रहे हैं। तो यदि किसी बीमारी को आप चाहते हैं कि उसका कवर लें, कोई टॉपअप लें या बेसिक प्लान लें, तो आप ये सोच के चलें कि फ्यूचर में ये चीज़ें कितनी महँगी पड़ने वाली है। देखिए, अगर हम ये मान के चलते हैं कि महँगाई आने वाले दिनों में बढ़ेगी तो सेहत पे होने वाला खर्च भी बढ़ेगा। एक तरह से समझिए कि यदि हार्ट की किसी बीमारी का इलाज आज की डेट में पाँच लाख रुपए का है, तो आने वाले दिनों में हो सकता है कि वो बारह लाख रुपए का हो जाए। तो आपको क्या करना चाहिए? आपको कम से कम सात या आठ लाख रुपए की एक पॉलिसी का चयन करना चाहिए और इस तरह की पॉलिसी एक लेनी चाहिए जिसमें आपको नो क्लेम बेनिफिट मिलता है। नो क्लेम बेनिफिट क्या है? यदि आपने कोई इंश्योरेंस पॉलिसी ली, उसका प्रीमियम आप भर रहे हैं, चाहे महीने में भर रहे हैं या सालाना या छमाही जैसे भी भर रहे हैं, और आपको कोई ऐसी ज़रूरत नहीं पड़ी कि आप उस पॉलिसी के बेनिफिट को अवेल करें, तो होता यह है कि जो कंपनियाँ हैं वो या तो आपका प्रीमियम कम कर देती हैं थोड़े समय के बाद, या फिर आपकी जो लिमिट है वो बढ़ा देती हैं। तो यहाँ आपको ये करना चाहिए कि आपको प्रीमियम कम करवाने पे नहीं जाना चाहिए, आपको अपनी लिमिट धीरे-धीरे बढ़ाते रहनी चाहिए, ये सोच के कि आने वाले समय में चीज़ें महँगी होंगी और इलाज का खर्च भी आज से कहीं ज़्यादा होगा। फिर जो दूसरी बात आती है वो ये है कि हमें किस कंपनी के साथ जाना चाहिए, कौन सा प्लान लेना चाहिए। भारत में कई कंपनियाँ हैं जो आपको हेल्थ इंश्योरेंस दे रही हैं और हर कंपनी के जो है अलग-अलग प्रोडक्ट्स हैं, उसमें कुछ बेनिफिट है और किसी में कुछ जो है खास बात है, किसी में कुछ है। तो आपको किस तरह से चयन करना चाहिए? पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपनी जो फैमिली बैकग्राउंड है या जिस शहर में आप रहते हैं, जहां आपको ये खर्च करना है, उसके हिसाब से एक राशि तय करें। दूसरा कि कंपनियों की तुलना करें, जो अलग-अलग कंपनियां आपको ऑफर दे रही हैं उसकी तुलना करें और यह देखें कि किस कंपनी का क्लेम सेटलमेंट रेशियो अच्छा है। आप आईआरडीए की वेबसाइट पे भी जाकर के क्लेम सेटलमेंट रेशियो के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो यदि आपने अलग-अलग पॉलिसी की डिटेल्स हासिल कर ली, उसके प्रीमियम के बारे में जानकारी ले ली कि किसमें कितना प्रीमियम आपको आने वाला है, तो उसके आधार पर फिर आप अपने लिए एक अच्छी पॉलिसी का चयन कर सकते हैं। यहाँ एक बात ध्यान देने लायक है कि केवल कम प्रीमियम होने से कोई भी पॉलिसी अच्छी नहीं हो जाती है। देखिए, मान लीजिए किसी भी कंपनी ने आपको एक इंश्योरेंस कवर पाँच हज़ार रुपये का दिया महीने का, और दूसरी कंपनी जो है वो आपसे साढ़े पाँच हज़ार, छः हज़ार रुपये या सात हज़ार रुपये मांग रही है।
तो डिफरेंस क्या है? अब हो सकता है कि पहली कंपनी ने आपका को पेमेंट का ऑप्शन 25 परसेंट का रखा हो और दूसरी कंपनी ने केवल पाँच परसेंट का रखा हो। तो भले ही आपका प्रीमियम दूसरी कंपनी में अधिक जा रहा है, लेकिन आपके लिए वो फ़ायदेमंद है। कोई भी कंपनी आपको 100 प्रतिशत भुगतान नहीं करती है जब आप क्लेम सेटलमेंट करवाते हैं। एक हिस्सा थोड़ा बहुत आपको देना पड़ता है। कई चीज़ें होती हैं जो इंश्योरेंस के दायरे में नहीं होती हैं। जैसे मान लीजिए आपने एक सर्जरी करवाई तो कॉटन का खर्चा है तो वो बड़ा मामूली सा, लेकिन दो वो आपको इंश्योरेंस के कवर में नहीं आता है। ऐसी बहुत चीज़ें होती हैं। तो जो आपका को पेमेंट का ऑप्शन दूसरी कंपनी ने कम रखा है, भले ही उसका प्रीमियम ज़्यादा है, उसमें जाने में फ़ायदा है। तीसरी बात जो अभी मैंने आपको कही कि को पेमेंट का ऑप्शन, अब कई कंपनियाँ अलग अलग तरह के ये रेशियो रखती हैं कि को पेमेंट का रेशियो आपका क्या होगा और दूसरी कंपनी का क्या होगा, तो इसको ज़रूर आप देखें। और जो अलग अलग बीमारियों में क्या ये अलग अलग है, क्रिटिकल इलनेस में अलग है, आईसीयू में अलग है, तो इसके बारे में भी चेक बनाए, चेक करें कि आपको कहाँ क्या देना पड़ेगा। इसके अलावा कई कंपनियाँ ऐसी हैं जो जैसे प्रेगनेंसी को कवर नहीं करती हैं। तो यदि आपकी योजना अभी फैमिली को बढ़ाने की है, आप इसके बारे में विचार कर रहे हैं, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि प्रेगनेंसी इसमें कवर्ड है, चाइल्ड बर्थ इसमें कवर है या नहीं है। प्री और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन जैसे मैंने कहा था, अब देखिए कोई आदमी बीमार पड़ता है तो ऐसा तो नहीं कि वो सीधे हॉस्पिटल में जाके भर्ती हो जाए। वो पहले जो अपने मोहल्ले की डिस्पेंसरी है, डॉक्टर है, क्लिनिक है, वहाँ जांच करवाता है, इलाज करवाता है और फिर अगर लगता है कि ये गंभीर बीमारी है तो उसे हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ता है। और कई बार ऐसा होता है कि हॉस्पिटल से छुट्टी मिलने के बाद भी पंद्रह दिन, दो महीने, एक महीने कुछ समय के लिए उसे बेड रेस्ट वगैरह करना पड़ता है। तो इस दौरान आपको हॉस्पिटल से पहले भी खर्च करना पड़ा और हॉस्पिटल के बाद भी खर्च करना पड़ा। तो कई जो पॉलिसी है जो आप ले रहे हैं उसमें आप ये देखिए कि आपको प्री हॉस्पिटलाइजेशन और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन के क्या लाभ मिल रहा है और इसके लिए आपको कितना प्रीमियम देना पड़ रहा है। एक एक चीज़ की तुलना करनी चाहिए। मेरा मानना यह है कि आपको एक चेक लिस्ट बनानी चाहिए, एक एक चीज़ को अलग अलग नोट डाउन करना चाहिए। हर कंपनी के सामने ये लिखना चाहिए कि इस कंपनी में इतना खर्च आ रहा है, इस कंपनी में इतना खर्च आ रहा है, ये मिल रहा है, ये नहीं मिल रहा, और उस चेक लिस्ट के आधार पे अपना फैसला करना चाहिए ताकि आप अपने पैसे से बेहतर से बेहतर पॉलिसी खरीद सकें। हेल्थ इंश्योरेंस में जो एक कॉमन जो दिक्कत लोगों को होती है वो होती है रूम रेंट के बारे में। देखिए, रूम रेंट का राइडर अगर आपकी पॉलिसी में ना हो तो बेहतर है, क्योंकि यदि आप अस्पताल जा रहे हैं तो आप ये तय नहीं करेंगे कि आपको कौन सा रूम खाली मिलेगा। हो सकता है अधिक जो महंगा रूम है वो आपको मिल रहा है और आपको लेना ही पड़ेगा। तो ये राइडर ना हो तो बेहतर है, अगर है तो उसके बारे में फिर पूरी जानकारी लीजिए। ये इसी तरह से एम्बुलेंस का खर्च, कोई कंपनियां हैं जो एम्बुलेंस के खर्च को उसमें ऐड नहीं करती हैं, जबकि एट ए टाइम आपको ढेर सारा पैसा उसमें देना पड़ता है। तो इस चीज़ को भी अपने ध्यान में रखिए। जैसा मैंने अभी बताया कि एक चेकलिस्ट बनाइए, उसमें आप देखिए कि क्या आपको मिल रहा है, कितने में मिल रहा है और तुलना करिए। उसी तरह एक चेकलिस्ट ये भी बनाइए कि आप जो पॉलिसी का चयन कर रहे हैं उसमें आपको क्या-क्या नहीं मिल रहा है, आपको क्या मिल रहा है ये जानना जितना ज़रूरी है उतना ही यह जानना भी ज़रूरी है कि आपको क्या नहीं मिल रहा है, किस चीज़ का पैसा आपको आने वाले समय में खुद ही खर्च करना पड़ेगा। और अंत में एक आखिरी बात कि आपको मेडिक्लेम या हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी कैसे लेनी चाहिए। देखिए, आप आज किसी भी कंपनी से बात करें, उसके जो है रिप्रेजेंटेटिव आपको आकर के मिलेंगे, आपको सारा कुछ समझा देंगे। लेकिन अगर आप ऑनलाइन खरीदने में सक्षम हैं, आपने कंपनी का चयन कर लिया है, आपने प्लान की तुलना कर ली है या तय कर लिया है कि कौन सा प्लान लेना है, तो आप ऑनलाइन के ऑप्शन में अगर आप जाते हैं तो फिर आपको हो सकता है कि थोड़ा सा डिफरेंस मिले प्रीमियम में और वो आपके लिए थोड़ा फ़ायदेमंद हो सकता है। और एक ख़ास बात कि यदि आपकी कंपनी आपको मेडिकल चेकअप करवाने के लिए कहती है तो आप ज़रूर चेकअप करवाएं। यदि नहीं कहती है तो इसके बारे में सवाल करें और चेकअप करवाएं, क्योंकि कल होकर के किसी भी क्लॉज से मेडिकल कंपनी जो आपकी इंश्योरेंस कंपनी है वो आपके क्लेम को रिजेक्ट न कर दे, आपका दावा मजबूत रहे, इसके लिए ये निहायत ही ज़रूरी है और आपको इसका ध्यान ज़रूर ही रखना चाहिए। तो दोस्तों, आपको आज मैंने हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी और मेडिक्लेम के बारे में बताया। हालांकि मेरी इच्छा है, मेरी प्रार्थना है कि आप सब स्वस्थ रहें और आपको इसकी ज़रूरत कभी न पड़े। लेकिन जैसा मैंने पहले बताया कि ये जो पॉलिसी है ये आप अपने निश्चिंता के लिए ख़रीदते हैं, अपनी सुरक्षा के लिए ख़रीदते हैं, तो इस पॉलिसी को आप ज़रूर ख़रीदें। हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी के बारे में आज इतनी ही चर्चा। आगे किसी और मुद्दे पर कोई खास जानकारी लेकर के मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक आप मेरे चैनल को देखिए, मेरे वीडियोस को पसंद करिए और यदि सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो सब्सक्राइब ज़रूर ही करिए। नमस्कार।